तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे मेरे हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है कि Dil Bechara फिल्म को सिर्फ और सिर्फ डिज्नी प्लस हॉटस्टार पे देखना। इस फिल्म को कहीं से डाउनलोड करके बिल्कुल देखने की गलती मत करना, क्योंकि दोस्तों अगर आप इस फिल्म को पायरेसी में डाउनलोड करके देखते हो तो फिल्म के जो व्यूज़ है वो कम रहेंगे। और हमारा मकसद यहाँ पे क्या है कि Dil Bechara फिल्म को ऑनलाइन इतने व्यूज़ दिला दे कि ये फिल्म इंडिया की या यूँ कहे वर्ल्ड की मोस्ट वॉच्ड फिल्म बन जाए ऑनलाइन स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म पर। तो प्लीज़ इस फिल्म को सिर्फ और सिर्फ डिज्नी प्लस हॉटस्टार पे ही देखिएगा। तो दोस्तों आप अगर बात करें फिल्म के बारे में, तो जब मैं इस फिल्म को देखने बैठा तब मेरे अंदर दो डर थे। पहला डर तो ये कि मैं इस फिल्म को कैसे देख पाऊँगा। दिमाग में एक ही बात घूमते रहेगी कि यार सुशांत सिंह राजपूत की आखिरी फिल्म है, अंदर से एकदम इमोशनल हो जाऊंगा और फिल्म को मैं सही से देख नहीं पाऊँगा। और दूसरा डर यह था कि यार इस फिल्म से मुझे काफ़ी ज़्यादा उम्मीदें हैं कि फिल्म एक अच्छी मूवी होगी, लेकिन अगर बाई चांस फिल्म अच्छी नहीं लगी मुझे, फिल्म में कुछ कमियाँ आई और रिव्यू करते वक्त मैंने अगर फिल्म की कुछ कमियाँ निकाली, फिल्म के बारे में बुरा भला कहा, तो जितने भी सुशांत सिंह राजपूत के फैंस हैं उन सबको बुरा लग जाएगा। लेकिन दोस्तों यकीन मानिए मेरा जो डर था वो बिल्कुल ख़त्म हो गया फिल्म देखने के बाद, क्योंकि फिल्म एक काफ़ी बढ़िया मूवी निकल के आई है। मैं इसलिए नहीं कह रहा हूँ कि ये सुशांत सिंह राजपूत की आखिरी फिल्म है और मैं उसके फिल्म की बुराई नहीं करना चाहता, ऐसा नहीं है दोस्तों, फिल्म वाकई में ही अच्छी है। फिल्म का ट्रेलर देख के हमें क्या लगा था कि फिल्म पूरी तरह से एक इमोशनल फिल्म होगी और शुरू से ही हमें रुलाने लग जाएगी, लेकिन ऐसा भी नहीं होता। फिल्म की स्टार्टिंग जब होती है, सुशांत सिंह राजपूत की जो एंट्री है वहाँ से ही मस्ती भरे अंदाज में फिल्म में हल्के फुल्की कॉमेडी देखने को मिलती है और फिल्म शुरुआती तीस मिनट के पहले पहले तो आपको खूब हंसाती भी है, लेकिन फिर धीरे धीरे फिल्म की जो कॉमेडी है वो थोड़ी कम होती जाती है और फिल्म में एक इमोशनल एंगल निकल के आता है और फिल्म फिर काफ़ी ज़्यादा इमोशनल कर देती है। हालांकि ऐसा नहीं कि तीस पच्चीस मिनट बाद फिल्म पूरी तरह से इमोशनल है, फिल्म के बीच बीच में भी हल्की फुल्की कॉमेडी और थोड़ी नोकझोंक होती रहती है। यहाँ पे दोस्तों सबसे अच्छी बात यह है कि सुशांत सिंह राजपूत का जो काम है वो हमेशा की तरह काफ़ी बढ़िया है और इतने जिंदा दिल इंसान इस फिल्म में उन्हें बताया है कि मतलब उनको देखकर आपका दिल खुश हो जाएगा। आप ये सब कुछ भूल जाओगे कि आप सुशांत सिंह राजपूत को आखिरी बार इस फिल्म में देख रहे हो। वही दोस्तों बात करूँ संजना संघी की, तो संजना संघी की भी यह पहली फिल्म है, लेकिन आपको यूँ वो महसूस नहीं होने देगी कि उसकी पहली फिल्म है। बंदे ने एक्टिंग काफ़ी बढ़िया की है। वही सुशांत सिंह राजपूत और संजना संघी की फिल्म में जो जोड़ी है वो भी काफ़ी कमाल और परफेक्ट की लग रही है। यहाँ पे दोस्तों फिल्म के जो डायरेक्टर है उनकी भी तारीफ करना होगी, मुकेश छाबड़ा जी, जिन्होंने फिल्म के जो स्टार कास्ट है वो इतने परफेक्ट चूज़ की है कि फिल्म का हर एक कैरेक्टर बराबर फिट बैठता है। कहीं भी आपको यूँ नहीं लगेगा कि यार इस कैरेक्टर में ये एक्टर सही नहीं है, मतलब कि कास्टिंग गजब की है। और इस फिल्म के डायरेक्टर की तारीफ इसलिए भी बनती है कि फिल्म की जो लेंथ है वो है सिर्फ एक घंटे चालीस मिनट।
और एक घंटे चालीस मिनट में फिल्म की जो स्टोरी है और फिल्म के जो अंदर जो इमोशन है, जो कॉमेडी है और जो सब कुछ एंटरटेनमेंट वाला मसाला है वो काफ़ी परफेक्ट तरीके से हमें पेश कर दिया है। नहीं तो दोस्तों क्या होता है कि अगर कोई फिल्म छोटी है तो वहाँ पे ऐसा लगता है कि फिल्म काफ़ी ज़्यादा स्पीड में भाग रही है, लेकिन Dil Bechara देखते वक्त आपको ऐसा बिल्कुल नहीं लगेगा कि फिल्म अलग ही स्पीड में भाग रही है। फिल्म बिल्कुल अपनी रफ्तार से चलती है और धीरे धीरे हर एक चीज़ फिल्म में जुड़ती जाती है। लेकिन दोस्तों फिल्म की लेंथ जहाँ सिर्फ एक घंटे चालीस मिनट है और फिल्म इतनी जल्दी ख़त्म हो जाती है कि आपके अंदर से एक आवाज़ आती कि काश ये फिल्म थोड़ी देर और चलती, थोड़ी देर हम और सुशांत सिंह राजपूत को पर्दे पर देख पाते, लेकिन फिल्म बहुत ही जल्दी ख़त्म हो जाती जिसकी वजह से हम थोड़े निराश हो सकते हैं। लेकिन दोस्तों ओवरऑल कहूँ तो फिल्म काफ़ी एंटरटेनिंग और काफ़ी बढ़िया मूवी है। इस फिल्म को मैंने जस्ट देखा, उसके बाद मैं वीडियो ही बनाने लग गया, लेकिन ईमानदारी से कहूँ तो फिल्म मैं सही से देख ही नहीं पाया, क्योंकि फिल्म को देखते वक्त दिमाग में कुछ अलग-अलग चीज़ें चलती जा रही थी जिसकी वजह से फिल्म पे जो पूरा ध्यान है वो नहीं जा रहा था। तो फिल्म को एक बार देख लिया मैंने, लेकिन कल फिर से इस फिल्म को देखूंगा और हो सका तो फिल्म को दो तीन बार और देखना ही सबको पड़ेगी, क्योंकि दोस्तों पहली बार तो आप इस फिल्म को देखोगे ना तो आपके अंदर से मतलब कि आप फील ही नहीं कर पाओगे फिल्म को, आपको यूँ आपके दिमाग में बस सुशांत सिंह राजपूत घूमते रहेंगे जिसकी वजह से आपका ध्यान फिल्म पे उतना नहीं रहेगा। तो आप सबसे यही कहूँगा कि इस फिल्म को एक बार नहीं, दो बार, तीन बार, चार बार, पाँच बार, आपसे जितनी बार हो सके देखो, क्योंकि आप जितनी ज़्यादा बार इस फिल्म को देखोगे फिल्म के व्यूज़ उतने ही बढ़ेंगे। और हमारा टारगेट यही है कि Dil Bechara फिल्म को ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज़ दिलाना है ताकि इस फिल्म के नाम एक बड़ा वर्ल्ड रिकॉर्ड सेट हो जाए। बाकी दोस्तों फिल्म को मैं अपनी तरफ से कोई स्टार नहीं दूंगा, क्योंकि इस फिल्म को स्टार रेटिंग देने की किसी की औकात नहीं हो, मेरी हो या बाकी कोई और हो, कोई इस फिल्म को रेटिंग नहीं दे सकता, क्योंकि ये एक फिल्म नहीं, लोगों के लिए इमोशन है। तो इस फिल्म को आप देखिए, एंजॉय करिए। सुशांत सिंह राजपूत की फिल्म देखकर उसे आखिरी बार श्रद्धांजलि दीजिए। अगर आपने ये फिल्म देख ली तो ये फिल्म आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं, और आपके अपने इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और मुझे इंस्टाग्राम पे भी ज़रूर फॉलो करें। मेरे इंस्टाग्राम का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, प्रणिपात।